तीखे ने नक्ष, होटों पर मुस्कान और शांदार अभिने सत्तर और अस्ती के दशक की वो अभिनेत्री जिसे दुनिया राखी गुलजार के नाम से जानती है तो भी कभी मेरे दिल में चाहे कोई हसीना का किरदार हो या फिर किसी की मासुका का किरदार राखी हर किरदार को ऐसे निभाती है कि देखने वाले उनके काईल हो जाते थे ये बात सच है कि जब भी बॉलिवुड के बीते दोर की खुबसूरत अभिनेत्रियों की बात होती है तो राखी गुलजार का नाम सबसे उपर आता है बल बल दिल के पाँ बड़ी बड़ी आँखे तिस पर एक प्यारी सी मुस्कान वाली उनकी ये तस्वीर आज भी लोगों के दिलो दिमाग में बसी है लेकिन आज राखी गुलजार इतनी बदल चुकी है कि अब शायद आप उन्हें पहचान भी न पाए शकल ही नहीं बलकि उनकी पूरी की पूरी जिन्दगी भी बदल चुकी है सत्तर से नब्बे के दशक में राखी गुलजार एक खास नाम हुआ करती थी लेकिन आज वो एक आम उरत की तरह जिन्दगी बसर कर रही है एक खास सक्स के इस तरह आम शक्स में बदलने के लिए जिम्मेदार है उनके पती संपोर्ण सिंग कालरा उस मशूर शायर गुलजार परानी नजमों से एक महक आती है मुझे उन रजाईयों की जो गर्मियों में सुखाई जाती है दूप में हाँ ये वही गुलजार है जिन्होंने बॉलिवूर्ट सिनेमा को कई कालजई गीत दिये हैं हाँ ये वही गुलजार है जिनके बारे में कहा जाता है कि उन्हें लम्हों की जबर्दस्ट पकड़ है हाँ ये वही गुलजार है जिने बेहद नरम दिल, शांत और जज़बाती इनसान कहा जाता है जिनका नाम हिंदी सिनेमा में बेहद इज़त से लिया जाता है उन्हीं गुलजार पर आरोप है कि उन्होंने अपनी पत्नी राखी को इस कदर पीटा कि वो उनका घर हमेशा के लिए छोड़ कर चली गई जिसके बाद राखी रुपहले पर्दे की चकाचोन से दूर खेती बाड़ी करके अपनी जिन्दगी बसर करने लगी आखिर उन दोनों के बीच ऐसा क्या हुआ जो ऐसी नोबत आ गई आखिर क्या बात हो गई जिसके चलते फिल्मों में आदर्शवारी गीत लिखने वाले गुलजार को अपनी पत्नी पर हार्थ उठाना पड़ा आखिर क्या वज़े रही होगी कि राखि गुलजार से अलग होकर अकेले रहने लगी बताएंगे आपको और भी बहुत कुछ आप बने रहिए हमारे साथ 15 अगस 1947 ये वो दिन था जब हिंदुस्तान को आजादी मिली थी इसी खास दिन राखि का जन्म हुआ था यानि जब राखि जन्मी तो पूरा देश खुशु से जूमा था राखि को बच्पन से ही फिल्मों से बहुत प्यार था उनका सपना था कि वो भी बड़ी होकर हिरोईन बनेगी छोटी सी ये बच्ची तब इस बास से नामालूम थी कि वाकी उसकी एक खुआईश पूरी तो हो जाएगी लेकिन उनका घर ले डूबेगी राखि जब 20 साल की हुई तब उन्होंने बंगाली फिल्म बदू बरन से एक्टिंग करियर में अपना डेब्यू किया था ये फिल्म साल 1967 में रिलिज हुई थी वहीं बॉलिवूड में उन्होंने जीवन मर्त्यू से इंडुस्ट्री में अपना कदम रखा सतर के दशक में राखि अपने करियर के चरम पर थी इसी दोर में एक फिल्म की पार्टी में उनकी मुलाकात तेरा साल बड़े गुलजार से हुई गुलजार को बांगला संस्कृती तीती रिवाज बहुत पसंद था इसी के चलते वे राखि की तरफ खीचे चले गए हौले हौले दोनों में प्यार हो गया और 15 मई 1973 को ये प्यार शादी में बदल गया कहा जाता है कि गुलजार ने राखि के सामने शादी से पहले ये शर्ट रखी थी कि वो शादी के बाद फिल्मों में काम नहीं करेगी राखि ने भी उस वक्त गुलजार की इशर्ट को मान लिया था और अपने सरनेम में गुलजार का नाम जोड लिया फिल्मों से अलग होने के बाद राखि गुलजार के नाम से जानी जाने लगी शादी के एक साल बाद राकी ने एक प्यारी सी बित्या को जन्म दिया इस तरह राकी घर और बच्ची में मशगूल हो गई एक तरफ गुलजार एक साथ कई फिल्मों में काम कर रहे थे तो वहीं दूसरी तरफ राकी पूरा वक्त घर में अकेले बिता रही थी लेकिन सही कहे तो एक समय बाद राखी घर पर अकेला महसूस करने लगी थी उनका मन फिर से फिल्मों में काम करने का कर रहा था लेकिन गुलजार से किया वो वादा उन्हें ऐसा करने से रोक रहा था आखिरकार एक दिन राखी ने दबी जुवान में गुलजार से कहा कि क्या वो उन्हें किसी फिल्म में छोटा मोटा रोल दे सकते हैं ये बात सुनकर गुलजार माने तो नहीं उल्टा और नराज हो गए इस वाकए से राखी को ये इल्म हो चुका था कि गुलजार उन्हें फिर से कभी फिल्मों में नहीं आने देंगे लेकिन जिद की पकी राखी भी कहा मानने वाली थी इस तरह एक तरफ उनकी ख्वाहिश थी तो दूसरे तरफ गुलजार की जिद धीरे धीरे ख्वाहिश और जिद में तक्राओ होने लगा इस दोरान एक बार गुलजार अपनी फिल्म आन्धी की शूटिंग की भैतर लोकेशन की तालाश में कश्मीर गए थे राखी भी उनके साथ थी एक राथ गुलजार फिल्म आन्धी के कलाकार संजीव कुमार और सुचित्रा सेन के साथ होटेल में पार्टी कर रहे थे तो नशे में धुश संजीव ने सुचित्रा का हाथ पकड़ लिया जिसके चलते सुचित्रा काफी भढ़क गई थी गुलजार ने दोनों को शांत करवाया और सुरक्षा के मद्य नजर सुचित्रा को उनके कमरे तक छोड़ने चले गए वहाँ भी वो सुचित्रा से काफी समय तक बात करते रहे ताकि सुचित्रा का गुसा शांत हो जाए लेकिन जब वे एक्ट्रस के कमरे से बाहर निकल रहे थे तो वहां राखी खड़ी थी जो इतनी रात में पती को सुचित्रा के कमरे से बाहर आथे देख भड़क पड़ी अब मैं कैसे यकीन करना कि तुम्हारी जिंदगी में कोई और नहीं है शाम ना चिला मत इसके बाद दोनों में काफी जगड़ा हुआ और गुलजार ने राखी को बुरी तरह से पीर दिया जिसके बाद नाराज होकर राखी गुलजार का घर हमेशा हमेशा के लिए छोड़ कर चली गई इस घर्चना के अगले दिन ही राखी डाइरेक्टर यस चोपड़ा से मिली जो खुद फिल्म कभी कभी के लिए लोकेशन ढूनने के कश्मीर पहुंचे थे यस चोपड़ा भी चाते थे कि राखी उनकी फिल्म में काम करे लेकिन इसके लिए वो गुलजार से पर्मिशन मांगना चाते थे लेकिन राखी ने गुलजार से पूछना ठीक नहीं समझा और फिल्म साइन कर ली इस घर्चना के बाद गुलजार भी राखी से हमेशा हमेशा के लिए नाराज हो गए गुलजार से अलग होने के बाद राखी ने खार की सरोजनी रोड में अपने लिए एक बंगला खरीदा जिसका नाम उन्होंने मुक्तांगन रखा यहां बरसो तक रहने के बाद राखी ने इसे रियल स्टेट कंपनी को इस शर्ट पर बेज दिया कि इस पर जो हाई रैस बिल्निंग बनाए जाएगी उनका नाम भी मुक्तांगन ही रखा जाएगा खेर फिलाल राखी मुंबई के पास पनवेल में अपने फार्म हाउस में कुदरत के बीच अकेले रहती है जहां वो फिल्मी दुनिया से दूर होकर खेती बाड़ी करती है सबजिया उगाती है किसी ने राखी से पूछा कि वो यूँ अकेले क्यों रहती है तो राखी ने कहा कि उन्हें मुंबई के शोड से डर लगता है तो सामने वाले ने फौरण पूछा और इस अकेले पन से नहीं इस पर राखी ने एक फिकी मुस्कान के साथ बात का टॉपिक चेंज कर दिया अरे कैलेंडू लग ऐसे यह तो यूफोबिया राखी और गुलजार के बीज आज तक तलाक नहीं हुआ है दोनों आज भी पती पतनी हैं लेकिन अलग-अलग रहते हैं एक बार एक इंटर्व्यू में राखी ने बताया था कि गुलजार आज भी मुझ पर पती होने की तरह हग जमाते हैं उन्हें मेरे हाथ की फिश करीब बहुत पसंद है तो वहीं गुलजार को भी एक इंटर्व्यू में ये कहते हुए सुना गया था कि उन्हें जब भी राखी के हाथ से बनी फिश करी खानी होती है तो वह उन्हें रिश्वत के तोर पर साड़ी तोफे में देते हैं अब इस गेरी फिक्र को क्या ही कहा जाए वैसे राखी का गुलजार से अकेले रहना ठीक वैसा ही है जैसे गुलजार के पास सब कुछ होते हुए भी सिर्फ एक ही रंग यानि सफेद रंग के कपड़े पहनना कहा तो यह भी जाता है कि फिल्म इश्किया का हिट सौंग दिल तो बच्चा है को गुलजार ने राखी के लिए ही लिखा था जिसमें उन्होंने अपनी जिन्दगी में राखी की एहमेद बताई थी और अपनी खता के लिए माफी भी मांगी थी वही राखी भी गुलजार की काम्यावी पर मुस्कुराती है मानों उनके हमसफर इस उम्र में भी उनसे कह रहे हो की गुलपोश कभी इतराए कहीं तो नजर आ जाए कहीं